तुम भी जानते हो कि मैं मार्केट में गायब हो गई थी। अब मुझसे आराम से बात करना। चलो बैठो गाड़ी में और जहाँ तुम रहते हो वहाँ ले जाओ मुझे। ओह, तो यहाँ रहते हो तुम?
हाँ जी।
मिस्टर सु, तो आप वापस आ गए? हेलो आंटी, मैं श्यान हूँ।
ये दोनों कौन है? तुमने शादी कर ली और एक बच्चा भी है तुम्हारा?
आंटी ऐसा तो बिल्कुल
तुम तो चुप ही रहो।
इस बच्चे को मैंने अडॉप्ट किया है। माँ, आप बच्चे को डराइए मत।
मैं बहुत थक गई हूँ, मुझे मेरा रूम दिखाओ।
मॉम, मैं आंट जैंग से कह दूंगा वो आपका सामान बाद में अनपैक कर देंगी। दोपहर हो चुकी है, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, आप आराम कीजिए।
रुक जाओ, वो जो लड़की बाहर है वो Ye Xiang है ना? उसी की खबर चल रही थी ना टीवी पर। वो यहाँ क्यों रहती है?
बाहर फैली हुई सब न्यूज़ झूठी हैं, वो ऐसी बिल्कुल नहीं है।
ओह प्लीज चुप कर जाओ। अगर वो इतनी ही शरीफ थी तो किसी ने उसकी ऐसी पिक्चर ले ही कैसे ली? तुम अपने बाप पर मत जाओ, वो भी गलत लड़कियों में पड़ा था, तुम भी वहीं पड़ रहे हो।
मैं चाहे जिसके साथ भी रहना चाहूँ, मैं उसके लिए आज़ाद हूँ। मेरे पास करने को और भी बहुत से काम हैं। मैं ऑफिस वापस जा रहा हूँ।
तुमने आंटी के लिए सब अरेंजमेंट्स कर दी ना?
हम्म।
मुझे लगता है मैं आंटी को बिल्कुल पसंद नहीं आई। मुझे अब क्या करना होगा? मुझे उन्हें खाने में क्या पसंद है, मैं उनके लिए वो बना देती हूँ।
ज़रूरत नहीं, मॉम गुस्से की बहुत तेज़ है। ऐसा कुछ भी मत करना, तुम बस अपने रूम में ही रहना और उनसे मिलने की कोई ज़रूरत नहीं।
क्या मुझे सच में ऐसा करना होगा?
इसमें कुछ भी गलत नहीं है, तुम बहुत बहादुर हो। मैं ऑफिस जा रहा हूँ, शाम तक वापस आ जाऊँगा।
आंटी क्या हुआ आपको? सब ठीक तो है? आप नॉक किए बगैर आ गई।
मैं अपने बेटे के घर में हूँ, मुझे नोक करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
आ, मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं ऐसा नहीं कहना चाहती थी। मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ?
मुझे भी सेंट ही पसंद है, बाहर आकर बना दो।
ये लीजिए, आपकी चाय बिल्कुल तैयार है।
क्या मैं आपके लिए कुछ और कर सकती हूँ?
गर्मियों में मैं सिर्फ आइस ग्रीन टी पीती हूँ। जाओ जाकर बनाओ। अरे मैडम, अगर आपको चाय चाहिए तो मुझे बताइए, मैं इसी काम के लिए हूँ। आप अब इस घर में वही होगा जो मैं डिसाइड करूँगी, समझ गए? तुम्हें सुनाई नहीं देता, जाओ चाय बनाओ।
आंटी शैंग, मुझे ग्लेशियर टी नहीं बनानी आती, क्या आप मेरी मदद कर देंगी? आंटी, ये लीजिए आपकी चाय। मैंने पहले कभी नहीं बनाई, मुझे नहीं पता ये कैसे बनी होगी, लेकिन आप ट्राई करके ज़रूर बताइएगा।
बस भी करो, मैं चाय पीने के लिए पीती हूँ, ना कि सिर्फ ट्राई करने के लिए।
क्या मतलब?
कोई ज़रूरत नहीं है।
मैं समझी नहीं।
इस घर से जाने का क्या लोगी तुम? मैंने अब्रोड में तुम्हारी न्यूज़ सुनी थी, तुम्हारी और उस डायरेक्टर की कैसी वाहियात पिक्चर्स थी। जो भी हो, तुम होती ही ऐसी हो, फेम के लिए कुछ भी करती हो। मेरे बेटे का पीछा छोड़ दो।
नहीं आंटी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो लोग बस खुद फेम हासिल करने के लिए मुझे ऐसा बताते हैं।
मुझे सफाइयाँ नहीं सुननी है। जिस लड़की का किरदार दागदान हो, मैं उस लड़की को अपने घर में रुकने नहीं दे सकती हूँ।
दादी माँ, आप मेरी मामा को ऐसे नहीं बोल सकती हैं, ऐसे वो दुखी हो जाएंगी। वो गलत लोग थे, उन्होंने ऐसे गलत न्यूज़ फैलाई थी।
तुम इसे माँ कह रहे हो, इसका मतलब इसने कोई तो गुल खिलाया होगा।
दादी माँ, आप मामा के बारे में दोबारा ऐसे मत बोलिएगा, वरना मैं भूल जाऊंगा आप मेरी दादी माँ हो।
तुम्हें किसने कहा मैं दादी माँ हूँ तुम्हारी? कचरे से उठाकर किसी को भी अब मेरा पोता बना दोगे, ये गलत बात है।
आंटी, अगर आपको मैं पसंद नहीं हूँ ना तो सिर्फ मेरे बारे में बात कीजिए, अनान को कुछ मत कहिए, वो अभी एक बच्चा है।
बस ही करो, तुम्हारा ये नाटक मेरे सामने नहीं चलेगा। एक माँ होने के नाते मैं तुम्हें बता रही हूँ, अपने आप को देखो और सुधर जाओ।
मामा, दादी माँ ने आपको हर्ट किया, हम पापा को बताएंगे।
नहीं, तुम्हारे डैड आजकल वैसे ही बहुत बिजी हैं, हम उन्हें ऐसी चीज़ें नहीं बता सकते हैं। और हाँ, ये हमारा सीक्रेट है, तुम अपने डैड को कुछ नहीं बताओगे, ओके?
ठीक है।
The day is over. The sun is yellow and green at the.
पापा, आप आ गए।
हे, तो हेनॉन पढ़ाई कर रहा है, कितना अच्छा बच्चा है ये।
Mister Su, आप आगे वापस? आपने खाना खा लिया?
हाँ, मैंने खा लिया। हाँ, मैं रास्ते में आज केक स्टोर पर रुका था। ये तुम्हारे लिए।
तुम आज खुश नहीं लग रही, सब ठीक तो है?
ऐसा बिल्कुल नहीं है।
झूठ बोल रही हो।
अरे बाबा, मैं तुमसे झूठ क्यों बोलूँगी भला?
तुम बताओ आखिर बात क्या है?
पापा वो कुछ भी तो नहीं हुआ।
अब तो अना ने भी कह दिया ना। ठीक है, आप लोग खाना खा लेना, मुझे नींद आ रही है, मैं सोने जा रही हूँ। गुड नाइट।
अच्छा चलो, अब तुम्हारी मॉम यहाँ से चली गई हैं, तो क्या अब हम बात कर सकते हैं?
पर मैंने तो मम्मा से वादा किया है और ये सीक्रेट है।
तो क्या तुम उन्हें खुश नहीं देखना चाहते?
मम्मा आप भी ब्रेकफास्ट कर लो।
Good morning aunty.
नाटक अच्छा कर लेती हो। दोपहर को उठकर गुड मॉर्निंग कौन कहता है भला, ये भी बताओ।
मैं कल काफ़ी थक गई थी इसलिए जल्दी उठ नहीं पाई। आगे से मैं ध्यान रखूँगी। आज आपको काम पे नहीं जाना क्या?
क्योंकि घर पर एक प्रॉब्लम है और काम पर जाने से पहले उसे सॉल्व करना होगा।
ये दस्तरख्वां मैं खाना खाने के लिए यूज़ नहीं कर सकती, तो कोई दूसरा लेकर आओ।
जी मैं अभी लेके आती।
मॉम, आपको जो कुछ भी खाना है आंट जैंग बना देगी। अगर आपको उनकी कुकिंग पसंद नहीं है तो मैं आपके लिए बना दूंगा। आपको जो चाहिए मैं आपको बना दूंगा।
अगर मैं इसे खाना बनाने को कहूँगी तो फिर भी तुम गुस्सा करोगे क्या?
आ, मुझे कोई।